नमस्कार दीराजस्तान न्यूज में स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ सुनीता रायशर्मा बॉलेटन के शुरुआत करेंगे इस वक्त की सबसे बड़ी ख़वर से जो कि जुनजनु से मिल रही है जुनजनु में चातर संग उपाध्याक्ष पिंकी राव की मौत हो गई दरसल इलाज के दोरान पिंकी राव ने अस्पताल में दम तोड़ा है मोरारका कॉलेज के कुए में कूदी थी पिंकी एनेस यूआई के उपाध्याक्ष थी पिंकी राव पिंकी के बैक को पुलिस ने जब्ट किया है वहीं कूए में कूदी की बढ़ू का अभी तक पता नहीं चला ये बड़ी जानकारी एक बार फिर से आपको बता दे इस वक्त की बड़ी जुनजनु से मिलती हुई जहां च्छातर संग उपाध्याक्ष पिंकी राव की मौत हो गई है दरसल पिंकी राव ने कूए में छलांग लगा दी थी जिसके बाद उन्हें बाहर निकाला गया अस्पताल पहुचाया गया बता दे की पिंकी एन एस यू आई की उपाध्याक्ष थी पूरी ख़बर पर जानकारी लेंगे जी मीरिया समवादाता संदीब केडिया से संदीब कोई जानकारी मिल पाई है भी तक यह फिलाल यही जानकारी मिल पाई है और जब तक उसे निकाला गया अनि अपसे करीब 10 मिनट पहले उसे खुड़े से निकाला गया था तब तक उसमें जो सासे थी वो जो जो रही ती लेकिन जो ही अस्पताल पुंची तब चिकिस्तकों ने उसे मर्द गोशित कर दिया है और पुलिस ने परिजनों को सुचना दे दी है और जल्दी परिजनों के आने के बाद आगी ही कारवाई की जाएगी जी समिता बिलकुर यानिके अभी परिजनों का इंतिजार हो रहा है कारणों का खुलासर नहीं हो पाया शुक्रिया आपका संदी पूरी जार्कारी के लिए जूंजनों का पूरा वाक क्या है चातरसन उपाध्यक्ष पिंकी राओ की मौत दरसल मुरार का कॉलेज में NSUI की उपाध्यक्ष थी पिंकी राओ जिन्होंने एक कॉलेज के ही कुए में छलांग लगा दी थी अस्पताल पहुचाया गया डॉक्टरों ने मृत घोशब किया और अब रुख करेंगे कोटा का कोटा के महावीर नगर में UIT की कारवाई पर हंगामा हुआ है UIT ने इलाके में अधिक्रमण हटाने की कारवाई की जिससे लोग भड़क गए लोगों का कहना है कि कारवाई से पहले उन्हें सूचित नहीं किया गया लोगों ने रास्ता जाम कर दिया सड़क पर टायर जला कर हंगामा किया लोगों ने UIT के साथ ही विधायक संदीप शर्मा के खिलाफ भी प्रदर्शन किया बाद में पुलिस बल मौके पर पहुचा भीड को तितर बितर किया इधर पुलिस ने कुछ लोगों को हिरास्त में भी दिया है पूरे घटनकरम की ये एक्स्क्रूसिव तस्वीर जी मीडिया पर जिस पर यहाँ पर लोगों ने थोड़ा विरोध प्रदर्शन किया और उनका कहना आए था कि हमको बताया नहीं किया और ये कारवाई की गई जिनों ने इच किया है विरोध प्रदर्शन उनके खिलाफ जो भी कानूनी कारवाई होगी हो की जाएगी एक वाइफर से आपको बता दे कोटा का ये पूरा वाक क्या है दरसल यूआइटी के कारवाई के खिलाफ लोगों ने हंगामा किया कोटा के महावीर नगर में ये हंगामा हुआ है यूआइटी ने इलाके से अतिक्रमन हटाने के कारवाई शुरू की लेकिन लोगों का आरोप है कि इस कारवाई से पहले उन्हें सूचित नहीं किया गया और अब रुक करेंगे जालोर का जालोर की भीनमाल इलाके में ग्यारहवी के छात्रा से दुशकरम का मामला सामने आया इस मामले में चौकाने वाली बात ये कि जब पीड़त पच्ची ने अपनी मा को इस बारे में बताया तो मा अपनी बेटी को ही धमकाने लगी ठकहर कर पीड़त अपने पिता के साथ भीनमाल थाने पहुंची केस दर्च करवाया मामला दर्च हो जुका है लेकिन आरोपी खुला घूम रहा है ऐसे में पुलिस के रवेखे पर भी सवाल एक भीड़ से आपको बता दें बभागल भीम गाउं में किराए के मकान में रहने वाली यह नावालिक बच्ची है अपने मकान मालिक को पिता के बराबर मानती थी लेकिन आरोपी ने अपना घिनोना रूप दिखाया, बच्ची से दुशकर्म किया आरोपी ने दो साल तक नावाली काश चारे रिक शोशन किया लेकिन माने बेटी के शिकायत को बार बार निजन अंदास किया जिसके बाद ये बच्ची अपने पिटा के साथ थाने पहुंची केस दर्ज करवाया लेकिन उससे भी चौकाने वादी बात ये कि मामला दर्ज होने के बावजूद आरोपी खुला घूम रहा है और पुलिस ने अब तक कोई कारवाई नहीं की तो किस तरीके से एक मा ने रिष्टों को शर्मसार किया दरिंदों का साथ दिया जालोर से ये चौकाने वाला मामला एक मासूम बच्ची एक नावालिक बच्ची जिसके साथ दुशकर्म होता है अपनी माँ को आप बीती बताती है लेकिन माँ भी दरिंदों का हिस्साथ देती है आखिरकार बच्ची किसी तरह पुलिस तक पहुँचती है और अब पुलिस भी कारवाई नहीं कर रही पूरी खबर पर जानकारी लेंगे जी मीडिया समवादाता बबलू मीना से बबलू ये बेहत हैरान करने वाला मामला है कुछ अपडेट इस पर सुनिता बिलकुल बताना चाहूँगा जैसे ही हमारे सामने ये मामला आया जी मीडिया को खुल कर जब ये बाते बताई ही तक हम पूलिस अधिकारियों के पास पहुँए तो पूलिस अधिकारिया कुछ कन्नी कातने को तयार थे लेकिन हमने फिर भी उनसे लगातार सवाल की उन्होंने आकर का क्या हम जल्क आ ही कारवाई करेंगे लेकिस तरीके थे कारवाई कर रहे हैं ऐसे में तो कहीं न कहीं जैसे बड़े-बड़े मामले आए हैं ऐसे में बच्ची की जो आत्मा है वो दर्द बरी जो दास्तान है वो दास्तान रूख खड़ी करने वाली दास्तान है उसके मुह से जब वो सुनाती है तो आंकों में आंसु बरके ये कहान सुनाती है ऐसे मैं कहीं एक माँ भी अपने रिस्टे को तार-तार करती हुई दिखाए दे लेकिन पुलिस अभी भी कुम करण की नींद सोई हुई है सुनी था बिल्कुल बेहती शर्मस्तार करने वाली ये घटना और अब नज़र पुलिस पर है कि किस तरीके से पुलिस आगे कारवाई को अंजाम देती है शुक्री आपका बबलू इस पूरी जानकारी के लिए और अब बात करेंगे शुक्षा संकुल में हुए हंगामे की इस मामले पर शुक्षा राजिय मंत्री वैसुदेब देवनानी ने बयान दिया है देवनानी का कहना है कि इस बैठक में जिसको बुलाया जाता है वही आता है इसलिए शुक्षा परिवार के सदस्यों का मीटिंग में हंगामा करना वलत था अगर शुक्षा परिवार के सदस्यों को सुझाओ देना था तो वो ऑनलाइन भी दे सकते थे किसी भी मीटिंग में बिना बुलाए किसी को नहीं आना चाहिए और इते सुझाओ देने हैं तो सुझाओ के लिए हमने सब वेबसाइट पे मांग लिए हैं वो सुझाओ देते और फिर भी आगरा करते हम लोग अलग से उनसे सुझाओ आगे बढ़ेंगे जैपुर नगर निगा में साथ महीने बाद 30 दिसम्बर को होने जा रही साधारन सभा की बैठक हंगामेदार रहने की संभावना है सफाई चेर्मेन के बरहष्टा चार के खुलासे की बाद कॉंगरेसी पाश्रद आक्रामक है और मेर निर्मल नाहता को घेरने की रणनीती तयार कर रहे हैं पिछले काफी समय से मौके के इंतिजार में बैठी कॉंगरेस को सफाई चेर्मेन बरहष्टा चार मामला संजीवनी बूटी की तरह मिला है कॉंगरेस के पास अब मुद्दा भी है और सवाल भी जिसका जवाब वो 30 दिसम्बर को नगर निगम की साधारन सभा की बैठग में मेर से मागीगी और सथाई सफाई करमचारियों के भुकतान में तीन सफाई चेर्मेन के लेंदिन का आडियो वाइरल होने के बाद से बीजेपी बैक फुट पर है और कॉंगरेस मौके भुनाने को तयार कॉंगरेस पार्षदों ने ऐलान कर दिया है कि जनता से जुड़ी समस्याओं को आगे रखते हुए रश्टाचारियों के खिलाफ वो अपनी आवाज बुलंद करेंगे बरुन भंसाली, जी मीडिया, जैपूर्ट आगे बढ़ेंगे सरकारी योजनाएं शुरू तो की जाती हैं अच्छे एरादों के साथ लेकिन जिन्हें उन योजनाओं को अमल में लाना होता है अगर वो ही आँखे मूंद लें तो अच्छी से अच्छी योजना का लाप लोगों को मिल नहीं पाता कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा है सवाई माधुपूर में जहां लाखों रुपए खर्च कर टेली मेडिसीन सेंटर बना तो दिया गया लेकिन अस्पताल प्रिशासन की लापरवाही के चलते अब तक ये बंद पड़ा है सवाई माधुपूर के अस्पताल में बड़ी लापरवाही सालों से टेली मेडिसीन सेंटर में लगा है ताला लाखों की मशिने धूल भांक रही हैं और टेली मेडिसीन सेंटर में इंटरनेट का कनेक्शन भी काम नहीं कर रहा मरीजों के इलाज के लिए बड़े अस्पतालों के डॉक्टों से अब राय शुमारी की भी जाए तो कैसे लिहाजा फिर से मरीजों को जैपुर रेफर कर दिया जा रहा है अस्पताल के पीएमों का कहना है इस सेंटर की जरुवत ही नहीं रह गई है क्योंकि डॉक्टर्स मोबाइल से ही जरुवत की जानकारी हासिल कर लेते हैं सरकार जिस योजना को जरूरी समझती है क्यों अस्पताल उसे इस्तमाल में ही नहीं लाते दस साल पहले सवाई माधवपुर में जब इस सुबिधा की शुरुवात की गई थी तब ये सुबिधा इस इलाखी के मरीजों के लिए किसी वर्दान से कम नहीं थी लेकिन सेंटर की स्थापना के कुछी दिनों बाद से इसे बंद कर दिया गया और आज तक इस सेंटर पर ताले लगे हुए हैं जिला अस्पताल में पचास डॉक्टर तैनात हैं लेकिन इस सेंटर के इस्तमाल की मशक्कत किसी नहीं की लहाजा मरीजों को जैपुर रेफर किया जाना फितरत बन गया है सरकारी योजनाओं की बधाली का हाल सिर्फ यहीं नहीं है दरसल सरकारी योजनाओं जनता के लिए वर्दान तो मानी जाती है लेकिन चित्तोर गड़ में भी सरकारी योजनाओं के नाम पर जनता को लूटा जा रहा है यह रिपोर्ट देखिए चित्तोर गड़ में ये हकीकत है उस योजना की जिसको लेकर प्रदेश सरकार विकास के दावे करती है कहने को तो सीम जन आवास योजना लोगों के लिए वर्दान है लेकिन इसके ही लाभारती इसे खोकला करार दे रहे है योजना के मताबिक 325 वर्ग फीट के फलेट की की कीमत 3,90,000 रूपए निर्धारत की गई है जबकि 500 वर्ग फीट के फलेट के लिए 6,00,000 रूपए निर्धारत की गई है लोगों का दावा ये है कि इतना पैसा खर्च करके एक अच्छे मकान का निर्मान किया जा सकता है लोगों का आरोप है कि सीम जना का मकसद सरकार की जेवे भरना है हमें ऐसा प्रतित होता है कि जो मुख्यमंत्री जनाव श्योजना चालू की गई है जो गरीबों को आश्याना देने के लिए प्रादंट की गई है लेकिन इसके माध्यम से रायस्तन सरकार की मंच्छा राज्यस्वी कर्था करने की है सवाल ये है कि जब इस योजना का मकसद गरीबों को आश्या मोहिया कराना था तो इसके खिलाफ सुर क्यों उठने लगे है जाहिर है जब कोई सरकारी योजना लाब देने की बजाए नुकसान पहुचाने लगे तो इसकी विश्व सिनेता पर सवाल उठने लाजमी है शाम बैशनव जी मेडिया चुट तोर बड़ इस बीच बीज़बी के वरिश्ट नेता घंशाम टिवाडी की अगवाई में चैपुर के बिड़लाग ऑडिटोरिया में दीन दयाल इसमृति संस्थान का प्रदेश अस्तरिय सम्मिलन अगवाई नहीं है उनको कहीं आंधर प्रदेश से लाकर राजस्तान में नद्यों को जोड नकले बठा दिया है यह राजस्तान का स्वापमान इसलिए राजस्तान के स्वापमान की बात कर रहे हैं मित्रो कारिकरप के लूपरे का में परीवर् NGO हूआ हमने जो बास होती थी कि हर जिले से दस दस पास पास कारे करता हैंगे और देपर जिले से 1100 कारे करतों वो निमंत्रित करेंगे अभी जो अपना रिजिस्टेशन हुआ है वो 9600 लोगों का रिजिस्टेशन हुआ मित्रों यह आप लोगों को बैठे हो आप आराम से पहले आगे वो बार बैठे हैं तीन जगह LCD लगी हुए है उसके बाद भी देखनी पा रहे हैं मैं उनसे ख्रमा चाहता हूं और उनसे निवेदन करना चाहता हूं कि वो इस तुरूटी के लिए ख्रमा करें अब जो कारेकरम करेंगे वो बिड़ला सवागार में नहीं करेंगे अब जो कारेकरम करेंगे वो अम्रूदों के बाद में करेंगे और जब हम हम आज़ा करते हैं हम आज़ा करते हैं कि आपकी बावना और लोग समझ लें पर थोड़ा सा लाड़ी अब मित्रों आप मेरी बात सुनो बार जो लोग बैठे हैं वो बहुत तकलीप में हैं इसलिए मैं अपनी बात मुख्य मुख्य बाते आपकी निवेदिन करना चाहता हूँ अभी मैंने राजस्तान के मापुर्शों राजस्तान के नजियों का बारे में बढ़न किया हैं मेरे बारे में लिखाया राजस्तान के स्वाविवान का प्रतीत मैं नहीं हूँ मैं हूँ अगर चले अपन यहां से तो माराजस्तान को सब जानते होंगे जिन्होंने अंग्रिजों के सामने जुके नहीं और दिल्ली का दर्वाजा तोड़ कर लेकर आ गए गोकुला जाड को भी सब जानते होंगे मारना परताप को भी जानते काली बाई को भी जानते विकाना जोदपुर कौन-कौन सास्तान है जो जुके नहीं और लड़े वो राजस्तान का स्वाविवान के प्रतीक है मैं तो क्योल उनका पुजारी हूँ कर दो भगवार ने मुझे पुजा करने के लिए जरू हुआ आ आज जानते की लिए किस कि साटी ने कों-कोंसा बलभा नहीं किया पतिक साब निकिया मानग कला जनीए कि फ्र्लंद्या कि विपरार पिर्म के जुकन है कि राजस्तान कभी चारगा नी बना कभी सेरगा नी बना वो राजस्तान को चारगा और शेरगा बुढ़न बेटों को MLM पृणने की प्रेड़ना लेते लाल चार वारे हिंद तेरी शान भज ले जो हुझ ने आहने हिंद की शान के लिए पटने चारे बेटों का बुझे के पाइड भीधान कर दिया उस महापुर्थ्ज के हमने गाने को उसकी प्रार्थना को हमने हमारा थीम सोंग बना कर चला है तो जो प्रेणा लेने वाला यह से हैं वो प्रेणा वैसी देंगा यह काम कैसे सोचा मैं दिन्यवाज हूँगा मेरे मित्रुप जो यहाँ पर बैठे हैं जिन्नोंने अब आवाद नहीं जिन्नोंने 28 बर्स पहले यह दीन कि हम लोग दूसमें जवान थे हैं पॉन बन्वार लाल जी आत्मा राम जी पॉन कुमार जी नर्सिंग लाल जी शुरेजमन जी तेजप्रकाल जी सारे हमारे मित्री गोर्धिन दिक्षित का ध्यानत हो गया हमने 28 बर्स पहले जब राजस्तान में किसी ने भी दिन द्याल जी उकपाद ज्यायकाश मृतिस्नि निष्ण नी बनाये था हमने पंडित दिन द्याल ज्याल जाएके विचार प्रसार करने के लिए शुर्धिस्टान बनाया उसका बहुन बनाया और आस्ट्रार को उसमें एक कार्य करताय से जो 53 साल को है प्रतम बर्च नुटियवर्च त्रितियवर्च संका शिक्षित है तीन भाई यह तीनों भाई संके तीनों प्रतम बर्च नुटियवर्च शिक्षित है उनको मैंने कहा क्या आप यहां के कारले प्रमुका काम करूंगे जवानी में थे बुड़ा पा आ गया और सीधे आपको लिए चलते हैं दिली जहां पक्की नौकरी के लिए शुक्षक प्रदार्शन कर रहे हैं इसल इन्हें कॉंट्रक्ट पेस्ट पर लिया गया था और अब यह नियमती करन की मांग कर रहे हैं और इसी को लेकर यह प्रदार्शन आप देख सकते हैं तस्वीरें किस तरीके से अब भीड को तितर बितर करने की कोशिच हो रही है पुलिस ने वाटर कैनन की मदद ली है राजधानी दिल्ली की यह तस्वीरें जहां पकी नौकरी की मांग पर टीचर प्रदार्शन करने पहुंचे पुलिस ने वाटर कैनन का इस्तेमाल किया है प्रदर्शन कारियों के खलाफ ये तस्वीरें देश कराज़धानी दिल्ली से दरसल कॉन्ट्रेक्ट बेस पर टीचर्स को रखा गया था लेकिन अब इनकी मांग है कि इन्हें नियमित किया जाए पक्की नौकरी मिले इसी को लेकर ये प्रदर्शन करने पहुचे थे तमाम शुक्षक इसी बीच पुलिस ने भीरकोती तर्बितर करने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया ये तस्वीरें आप देख सकते हैं दिल्ली में पक्की नौकरी की मांग कर रहे कांट्रक्ट्राइक्ट्रोल टीचर के प्रदर्शन को रोकने के लिए पुलिस को पानी की बोचारों का सहारा लेना पड़ा है बुलेटिन में फलहाल इतना ही बने रहे जी राजस्तान न्यूस के साथ तमस्कार